Hello guys, welcome back to another video on CaptainJackGamer YouTube channel. तो दोस्तों एक बार फिर से आ चुका है हमारे Indian bike driving 3D game का New update. तो आज के इस वीडियो में दोस्तों आप सभी को काफी सारे न्यू कोड मिलेंगे एंड नए नए गेम प्ले मिलेंगे। आप सभी काफी सारा कमेंट किए थे Nissan GTR कार आनी चाहिए, वो भी बता दूंगा, उसका भी कोड आ चुका है एंड काफी सारी चीजें आ चुकी हैं। फाइनली अब आप लोग अपने Indian bike driving game के अंदर नाइट मोड जो police Station है उसको भी ले सकते हो। अभी आप लोग देख पा रहे होंगे कि जब आप अपने गेम को नाइट मोड में करोगे तो मेरे से काफी सारे लोगों ने कहा था सर जो नाइट मोड में हमारा गेम है वो police Station बिल्कुल भूतिया लगता। तो आप लोग देख सकते हैं मैं इसके अंदर आए, हालांकि यार ये काफी ज्यादा डरावना है। अब यहाँ पर हमें तो ऐसा लगता है कि यार किसी जंगल में, घने जंगल में अकेले ऐसा फील हो रहा है, ठीक है। आप लोग देख सकते हैं पुलिस जो है वो भी एकदम घने में रह रही है, मतलब काफी डरावनी चीज है। आप लोग देख सकते हैं एकदम पुरानी हवेली की तरह ही लगता है। एंड आप लोग देख सकते हो जो कैदी बंद है ना यार, वो अंदर ऐसा लग रहा है भूत कोई है। एंड जो हमारे एनपीसी वो भी नहीं दिख रहे हैं। तो ये जो नई चीज आई है ना police Station में, इसको जो रात का कस्टमाइज कर दिया गया, ये काफी ज्यादा औसम है। तो सच सच आप लोग बता रहे हैं कि यार आप लोग इसको ले पाए हो कि नहीं, कमेंट करके जरूर बताना। एंड सिंपली अगर आप लोग नाइट मोड हटा दोगे तो आपका एज it is उसी तरीके हो जाता है जैसे पहले था। अब चलिए मैं आप सभी को ये बताता हूँ कि हाथी का तो Update नहीं आने वाला था, बट मैंने आप सभी को स्टार्टिंग में दिखा दिया कि हमारी हाथी भी आ चुकी है। तो सिंपली आप सभी को एलिफेंट का भी चीट कोड यहाँ पर देखने को मिल जाएगा। एंड साथ में आप लोग डॉग को ड्राइव करते हो तो उसका कोई कोड है क्या? तो मैं आप सभी को बता दूं कि यार उसका कोई कोड नहीं है। आप लोग सिंपली उसके पास जाओगे तो ड्राइव का ऑप्शन आता है। जैसा कि गेम प्ले आप लोग देख पा रहे होंगे तो समझ गए होंगे कि जो हमारा डॉग है वो कैसे ड्राइव करेगा एंड फंक्शन कौन से आएंगे। क्योंकि जब पिछली बार हमारा Update आया था उसमें जेसीबी आई थी तो आप सभी को काफी सारे फंक्शन देखने को मिले थे। इस वजह से मैंने आप सभी को डॉग का भी गेम प्ले दिखा दिया कि आप लोग समझ जाओ कौन कौन से यहाँ पर फंक्शन आने वाले। भाई काफी सारा Update इस बार आया है। आप लोग ने तो इतना सारा Update देखा, आपको तो पता ही चल गया होगा क्या आया। भाई अब हमारे Indian bike driving game के अंदर जो ओशियन है, स्विमिंग पूल तरफ है, उसका हमारे डेवलपर ने पूरा पानी चेंज कर दिया। पहले आपको ब्लू कलर देखने को मिलता था, बट अब यार इसको पूरा स्काई कलर कर दिए ताकि हमारा गेम और भी ज्यादा औसम लगे देखने में। क्योंकि पहले जो था गेम वो सेम वही था तो आप लोग बोर हो गए थे। इस वजह से हमारे डेवलपर ने चेंज किया एंड हमारे गेम में पुरानी थार थी वो भी रिमूव कर दी गई थी, बट आप लोगों ने कहा सर इसको एक बार फिर से Update करवाइए, तो फाइनली ये आप सभी के बीच में एक बार फिर से आ गई है। तो दोस्तों ये वीडियो आप सभी के लिए काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है, ये वीडियो एंड तक वॉच करना एंड वीडियो को स्किप बिल्कुल भी मत करना। गाइस अगर आप लोगों ने अभी तक इस वीडियो को लाइक नहीं किया तो सिंपली वीडियो को लाइक करें एंड चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर करें। उसी के साथ बेल नोटिफिकेशन को ऑल पर जरूर सेलेक्ट करें ताकि आपसे कोई भी Update मिस ना हो। अभी दोस्तों मैं आप सभी को बताऊंगा कि हमारा जो गेम है वो मैंने कहां से Update किया, क्योंकि आप में से काफी सारे लोग हो, मैंने वीडियो बना के डाला था, आप लोग कहे कि Update नहीं है। मैंने आप सभी को कहा था कि एक तारीख को Update आ जाएगा एंड फाइनली आप लोग देख सकते हैं कि मैं पुलिस स्टेशन के सेकंड फ्लोर पे भी आ सकता हूँ। तो गाइस हमारे Indian bike driving game का जो Update है वो आप लोग गूगल से Update कर लो, प्ले स्टोर से Update कर लो। हमारे कहने का मतलब आप लोग बीच बीच में जाओ, वहां पर Update का ऑप्शन आ जाएगा। मेरे को पता काफी सारे लोग में Update का ऑप्शन आ गया, बट मेरी काफी सारी ऑडियंस ऐसी है जिसके में Update का ऑप्शन नहीं है, ये मुझे पता है। अगर आप लोग भी चाहते होगे, सर्च करते होगे प्ले स्टोर में, तो वहां पर आप सभी को Update का जो ऑप्शन है वो शो नहीं हो रहा होगा, मेरे को पता है। तो दोस्तों मैं उसको भी बताऊंगा कि आप लोग फाइनली ऐसा क्या करोगे जिससे कि वो हमारा Update हो जाए। तो दोस्तों आप लोगों ने कहा था कि Nissan GTR आएगी कि नहीं सर, इसके बारे में हमें डिटेल में इंफॉर्मेशन दो। चलिए मैं बताता हूँ। तो हमने अपने डेवलपर से पूछा था Nissan GTR का क्या हुआ सर, ऐड हो गई क्या, हमने पूछा तो उन्होंने आंसर दिया R one five and Pulsar दो सौ रिप्लेस कर दी एंड डिटेलिंग भी बेस्ट है एंड मॉडल भी Update है। अब कहने का मतलब ये कि हमारे Indian bike driving game के अंदर आर वन फाइव को Update कर दिया गया है, मतलब मॉडिफाई किया गया है। मैंने आप सभी को कल की वीडियो में एंड परसों की वीडियो में बताया था। एंड उसके बाद हमारे डेवलपर ने एक और बाइक को रिप्लेस किया दो सौ पल्सर दो सौ, ठीक है, जो कि पांच हजार से आती है, उसको भी यहाँ पर रिप्लेस कर दिया गया। एंड आर वन फाइव जो है वो जीरो जीरो पंद्रह से आती, तो ये बाइक हमारी Update हो चुकी। अब हमारे डेवलपर ने और कहा था Nissan GTR कार का मॉडल जिसको बनाने के लिए दिया था उसने मॉडल बहुत हाई पॉली बनाया है। अब इसका मतलब समझो क्या है, इसका मतलब यह है कि जो हमारा मॉडल बना था वो काफी ज्यादा फेक लग रहा था, ऐसा लग रहा था कि ये कहीं से कार्टून एनिमेशन उठाया गया है, इस वजह से वो नहीं आया। एंड उसके बाद हमारे डेवलपर ने फिर से कहा टॉप मॉडल को अच्छे डेवलपर को रीडिजाइन के लिए दिया है। कहने का मतलब जो हमारी Nissan GTR है उसको हमारे डेवलपर ने फिर से बनने के लिए दिया, वो भी अच्छे डेवलपर के पास जो कि टॉप लेवल के डेवलपर हैं। तो I hope आप लोग समझ गए होंगे कि Nissan GTR का वर्क कहां तक पहुंचा एंड उसकी मॉडलिंग का वर्क कहां तक पहुंचा। भाई मैंने अपने डेवलपर से बात किया था, मैंने आप सभी को पोस्ट के माध्यम से समझा दिया कि हमारे Nissan GTR का Update यहां तक पहुंचा है एंड कौन सी दो बाइकें हैं जो कि मॉडलिंग उनकी कर दी गई है एंड रिप्लेस भी होने वाली है। तो इतना आप लोग समझ गए। एंड स्टार्टिंग में मैंने आप सभी को गेम प्ले भी दिखाए काफी सारी, जैसे एलिफेंट का गेम प्ले दिखाया, उसके बाद डॉग का गेम प्ले दिखाया, वो बाइट भी करता उसका भी गेम प्ले दिखाया, मैंने पुलिस स्टेशन का गेम प्ले दिखाया एंड उसको नाइट मोड में भी करके दिखाया, साथ में अंदर एनपीसी रहते वो तो मैंने ऑलरेडी दिखाई दिया एंड साथ में जो हमारी थार है उसका भी मैंने गेम प्ले दिखाया एंड हमारे गेम के अंदर नए डायनासोर आ चुके थे उनका भी गेम प्ले दिखाया। तो दोस्तों ऑल ओवर हमारा गेम पूरा Update हो चुका है, प्ले स्टोर के रिव्यू में पड़ चुका है। मैंने कहा था एक को Update आएगा, तो भाई एक तारीख हमारे निकल चुकी है। आप लोगों को क्या करना है, सिंपली प्ले स्टोर पे जाओ, वहां पर बीच बीच में सर्च करो Indian bike driving 3D। वहां पर हो सकता है कि आप सभी के प्ले स्टोर में Update आ जाए, क्योंकि जब यार प्ले स्टोर के रिव्यू में पड़ता है तो प्ले स्टोर उसे वेरीफाई करने में कुछ टाइम लेता है, कभी एक से दो घंटे भी लेता, कभी चौबीस से अड़तालीस घंटे, लास्ट फोर्टी एट आवर है उतने में हमारा गेम Update हो जाता है। तो इसीलिए मैं आप सभी से बार बार कह रहा हूँ कि आप लोग प्ले स्टोर पे जाके सर्च करो यार, कहीं Update तो नहीं आ गया। अब आप लोग ये सोच रहे होंगे कि मैं कहां से आप सभी को गेम प्ले दिखा देता हूं, क्योंकि आप लोग प्ले स्टोर पे चाहते हो तो Update ही नहीं आता। तो दोस्तों हम लोग अपने डेवलपर से बात करते हैं, वो जो चीजें नई ऐड करते हैं गेम के अंदर उसका गेम प्ले वो हमें भेजते हैं, हम लोग उसकी टेस्टिंग ड्राइविंग करते हैं, उसकी मॉडलिंग देखते हैं, उसका कस्टमाइजेशन देखते हैं, उसके बाद मैं आप सभी को दिखाता हूं। देन आप सब जो कमेंट देते हो वो अपने डेवलपर के पास फॉरवर्ड करता हूं फीडबैक के लिए, तब वो चीज Update जब आप लोग करते हो तो वो सारी चीजें मिल जाती हैं। समझ गए आप लोग। तो चलिए मैं एक बार फिर से आप सभी को ये बता देता हूँ कि आप लोग अपना गेम Update कैसे करोगे। तो प्ले स्टोर का तो मैंने बता दिया। देखो गूगल का क्या है, गूगल पे ये रहता है कि वहां पर आप सभी को सारे वर्जन मिल जाते हैं। अभी प्ले स्टोर का क्या सीन है, वहां पर एक ही ऑप्शन होता है Update का, सिंपली आपको लेटेस्ट वर्जन मिलता है। लेकिन गूगल में ऐसा नहीं है, जब से हमारा गेम बना है एकदम स्टार्टिंग से लेके प्रेजेंट तक सारे वर्जन वहां पर आपको मिल जाते हैं। अगर आप लोग कोई पुराना वर्जन खेलना चाहते हो तो वहां पर आपको वो चीजें मिलती हैं जो पुरानी व्हीकल्स रिमूव कर दी गई, जैसे बुगाटी थी, अल्टो थी, आप लोग उनको भी ले पाओगे। एंड मेरे को पता है काफी सारी व्हीकल्स जो हमारे गेम में अच्छी मॉडलिंग थी, अच्छी कस्टमाइजेशन थी, कंट्रोलिंग भी अच्छी थी, उनको रिमूव कर दिया है। बट आप लोग ये कहते हो कि सर हमें उन्हीं बाइक को ड्राइव करना है, तो इस वजह से मैं कहता हूँ कि अगर आप लोग गूगल से चाहोगे तो वहां पर आप सभी को सारी व्हीकल्स मिल जाएंगी जो पुरानी हमारे गेम में थी, अब नहीं है, ठीक है। इसीलिए मैं कहता हूँ कि आप लोग अगर गूगल पे जाके कोई भी चीज सर्च कर लेते हो तो वहां पर आप सभी को सारे वर्जन मिल जाएंगे। तो अभी तक अगर आप लोगों ने यहाँ तक वीडियो देखा होगा, स्किप नहीं किया होगा, तो मेरे हिसाब से ऑल ओवर आप सभी को सारी इन्फॉर्मेशन मिली होगी कि इस बार के Update में क्या क्या चीजें आने वाली हैं एंड किस पे वर्क स्टार्ट है, कौन सी चीजें खत्म हो चुकी हैं, किन पे वर्क मतलब पूरी तरीके खत्म हो चुका। तो भाई जितने मैंने गेम प्ले दिखाए उन पे तो ऑलरेडी वर्क खत्म ही हो चुका, तभी मैंने आप सभी को गेम प्ले दिखाए। तो यहाँ तक हमारे डेवलपर ने इतनी सारी इन्फॉर्मेशन दिया था तो मैंने आप सभी को वो बता दिया, ठीक है। अभी आने वाले वीडियोस में आप सभी को और सारी इन्फॉर्मेशन मिलेंगी, नए नए गेम प्ले मिलेंगे, नई नई चीजें देखने को मिलेंगी। तो इस वजह से कहता हूँ कि आप लोग चैनल पे एक्टिव रहा करो ताकि आपसे कोई भी Update मिस ना हो। इसीलिए यार मैं पर डे वीडियो डालता हूँ कि आप सभी को पर डे में कुछ ना कुछ Indian bike driving game से रिलेटेड New Update दूं, न्यू इन्फॉर्मेशन दूं। तो दोस्तों ये वीडियो आप सभी को कैसा लगा नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताना। ये वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो लाइक करें एंड चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर करें। मिलेंगे इसी तरीके नए वीडियो में, तब तक के लिए बाय।